नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग झारखंड पीजीटी 2016 के अंतर्गत भूगोल विषय का हल प्रश्न पत्र देखेंगे। यह पेपर मैं स्वयं दिया था। जो पहला पेपर कंपलसरी पेपर था वह 19 नवंबर 2017 को हुआ था। मेरा सेंटर आप देख सकते हैं, Saint Anthony high school Dhanbad hills colony, यानी धनबाद में मेरा यह पड़ा हुआ था। और दूसरा पेपर जो था वह 26 नवंबर 2017 को था और यह रांची में था, छोटा नागपुर पब्लिक स्कूल में ये पड़ा था मेरा सेंटर। मैं अपने परीक्षा से संबंधित एक आपको बात बताना चाहूँगा। हम लोग बहुत मेहनत करते हैं लेकिन भाग्य साथ न दे तो मेहनत कई बार बेकार हो जाती है। इसी संबंधित हमारे साथ यहाँ पे घटित हुआ था। देखिए, जो कंपलसरी पेपर था, आप जानते हैं इसमें 33% आपको लाना होता है, पासिंग होता है, इसमें मेरिट में यह नंबर जुड़ता नहीं है। मेरा यह सेंटर धनबाद में पड़ा था। मैं जिस ट्रेन में टिकट कराया था वह ट्रेन कालका मेल थी, वो रीशेड्यूल हो गई। अब मैं जाऊं कैसे, एक दिन पहले मुझे पता लगा। अगले दिन आगरा कोलकाता एक्सप्रेस में मैं जाके काउंटर से टिकट लेके आया। देखा कि वो सुबह पहुंच जाएगी पाँच छः बजे तक, लेकिन वो भी पहुंचते पहुंचते लेट कर दी। मेरा 9 बजे से पेपर आप देख रहे हैं, यहाँ टाइमिंग दिया हुआ है, स्टार्ट था, उसके बाद एंट्री नहीं। ट्रेन गई धनबाद पे आउटर पे जाके रुक गई 8:30 बजे। अब हम लोग सोचे कि दौड़ के चले जाएं कैसे, तो उसमें लोग थे, सब लोग से चर्चा होने लगा। तो जो लोकल धनबाद के लोग थे वो बोले कि नहीं, आप नहीं जा पाएंगे, ट्रेन चलेगी, रुक जाइए रुक जाइए। ट्रेन में बहुत सारे अभ्यर्थी थे इस परीक्षा को देने वाले। मैं भाग्य के बारे में बता रहा हूँ, सभी लोग कर्म किए थे जितने लोग उस ट्रेन में थे, लेकिन मैं भी उसी में था। हम लोग गूगल मैप खोल करके अपना अपना दिखा रहे थे कैसे जाना होगा, क्या होगा, कैसे पहुंचेंगे। मैं भी दिखाया, उसमें कई लोग कहेगा आपका तो एकदम स्टेशन से सटा हुआ है। मैं गूगल मैप पे डाला, देखा स्टेशन से 500 मीटर की दूरी पे, देखिए ऐसे इतना ही दूर ये। और ट्रेन जा कर के मुझे आठ बज के बावन मिनट पर प्लेटफार्म नंबर 1 पे रुक रही है। अभी चल ही रही थी ट्रेन, तब तक हमको एग्जिट का रास्ता दिखा। मैं कूदा और वहाँ से गूगल मैप पकड़ते हुए, देखते हुए, दौड़ते हुए गया और 5 मिनट के अंदर मैं सेंटर पे पहुंच गया दौड़ करके। और आप ये जानिए कि उसमें सैकड़ों अभ्यर्थी थे, कोई भी परीक्षा नहीं दे पाया मेरे अलावा। वो लोग भी मेहनत किए होंगे, सब कुछ था, लेकिन भाग्य ने साथ नहीं दिया। मेरा सेंटर बिल्कुल स्टेशन के बगल में था। यदि मुझे ऑटो पकड़ के या रिक्शा पकड़ के जाना होता, मेरा भी छूट जाता। मैं जब सेंटर पर पहुंचा तो वहां सब भीड़ छट गई थी, कोई था ही नहीं। गेट पर दो चार लोग खड़े थे। मैं पहुंचा तो बोले एग्ज़ाम तो शुरू हो गया, आप कहाँ? मैं तुरंत मोबाइल निकाला पॉकेट से, तो देख रहा हूँ कि 8:58 हो रहा है। तो मैं तुरंत बोला सर 8:58 हो रहा है। तो हंसने लगे सब लोग, मैं हाँफ रहा था बुरी तरह से। बोले ठीक है ठीक है, जाओ, इस कमरे में है तुम्हारा। मैं गया वहाँ पे, सब लोग अपना वो एम आर सीट भर लिए थे, खाली बैठे थे, पेपर खोलने का समय हो रहा था। मैं पहुँचा तो मैं जो ही बैठा, मेरे आगे एक बगल वाली रो में एक लड़की बैठी थी और मैं हाँफ रहा था, अजीब सा बना हुआ था चेहरा, इतना हारा थका था ट्रेन में, फिर दौड़ा था। तो जो ही बैठा तो सब लोग मुझे देख रहे थे, आगे वाली लड़की मुझे देख करके अजीब सी हंसी। मैं मन में बोला तोर ना हुई जो। तो मैं इस चीज़ को मानता हूँ कि भाग्य भी साथ देना चाहिए। और मैं अगर जो दो तीन मिनट लेट हो गया होता तो मुझे एंट्री नहीं मिलती। किसी भी सेंटर पे आप जाएंगे, जो समय है, जो नियम है, उसको बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं वहाँ, आपके साथ कोई गुंजाइश नहीं होगी। इसलिए आप जब भी परीक्षा देने जाएँ पीजीटी का या टीजीटी का, वहाँ समय को एकदम फॉलो करिएगा, ठीक है। चलिए देखिए, पेपर फर्स्ट में हिंदी और जीएस पूछा जाता है टीजीटी में, सौ सौ प्रश्न होते हैं इसमें, यानी दो सौ क्वेश्चन होते हैं। उसके बाद सेकंड पेपर में Geography में एक सौ पचास क्वेश्चन होते हैं। आपको जो पीजीटी का आया हुआ है इसमें भी एक सौ पचास क्वेश्चन आपका रहेगा विषय से संबंधित Geography से, और फर्स्ट पेपर आपका सौ क्वेश्चन होता है। लेकिन उस, ठीक है, उसके बारे में मैं पीछे जो वीडियो दिया था उसमें बताया था क्या पैटर्न होता है। आगे देखिए, ये छब्बीस ग्यारह दो हज़ार सत्रह का Geography का पेपर है जो मैं स्वयं दिया था। पहला प्रश्न है इसमें, सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी की ऊंचाई कितनी है? यहाँ पे इसका आंसर सी सही है, तेरह सौ पचास मीटर। इस तरह के प्रश्न बहुत आसान दिखते हैं, लेकिन ये सन, ईस्वी और इस तरह के आंकड़े जो होते हैं ना, अक्सर हम लोग गलती कर जाते हैं। देखिए यहाँ से मैं इसका आंसर रेड से दिखाया हूँ एरो मार करके, जितना भी इसमें मैं रेड से दिखाऊंगा वो समझिए कि मैंने उसको परीक्षा में गलत किया था। तो बहुत सारे सिंपल प्रश्न भी लोगों के गलत हो जाते हैं, मेरे भी गलत हुए हैं इसमें, और बहुत डिफ़िकल्ट क्वेश्चन होते हैं जो हम लोगों को नहीं पता होता, लेकिन वो भी सही हो जाता है कई बार। और जिन लोगों का जो क्वेश्चन नहीं आ रहे होते हैं और वो सही हो जाते हैं तो आपका पेपर एक तरह से अच्छा हो जाता है, क्योंकि कितनी भी आप तैयारी करेंगे जानते हुए दो चार प्रश्न आपके गलत होते ही होते हैं। अगला प्रश्न देखिए, दो हज़ार पंद्रह के दौरान निम्न में से किस देश ने सबसे अधिक डॉलर मूल्य का लौह अयस्क निर्यात किया? आपका ऑप्शन यहाँ नीचे दिया हुआ है, आप पढ़ लीजिए। इसका ऑप्शन बी सही है, ऑस्ट्रेलिया। प्रश्न पत्र का जो पैटर्न है इसको आप समझिए, इसी के अनुसार आप पीजीटी की भी तैयारी करिए या भविष्य में जो टीजीटी आएगा उसकी भी तैयारी करेंगे। अगला है, भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक भौगोलिक हिस्सा कौन सा है? बहुत आसान ये प्रश्न था, इसका ऑप्शन ए सही है, प्रायद्वीपीय पठार। चौथा प्रश्न है, झारखंड का कुल भौगोलिक क्षेत्र है। देखिए झारखंड से संबंधित प्रश्न है, झारखंड से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, चाहे टीजीटी हो चाहे पीजीटी। तो झारखंड से संबंधित यदि भूगोल के आप अभ्यर्थी हैं तो एक झारखंड का कोई भी सामान्य ज्ञान का किताब खरीद लीजिए। झारखंड के भूगोल का किताब खरीदने की जरूरत नहीं है, बहुत उतना डीप नहीं पूछता है। परीक्षा के दृष्टिकोण से जो भी पब्लिकेशन आप पढ़ते हो वो आप ले लीजिए, लेकिन सामान्य ज्ञान का लीजिए और उसमें जो भूगोल का पोर्शन दिया हुआ है उसको बस आप तैयार करिए। फर्स्ट पेपर के लिए मैं पहले ही बता चुका हूँ कि बहुत ज़्यादा उसको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए इस तरह का भौगोलिक, तो इसका ऑप्शन ए सही है, 79.7 लाख हेक्टेयर।
मैं जब इस परीक्षा का फर्स्ट पेपर धनबाद देने गया था तो धनबाद स्टेशन के सामने ही एक दुकान है, वो छोटी सी दुकान है और बाहर ऐसे फैला करके बेच रहा था। तो मुझे पता था कि एक हफ्ते बाद मुझे मेन पेपर देने जाना है Geography का रांची में, तो मैं वहीं से एक किताब खरीदा था। दुर्भाग्यपूर्ण है कि मैं वहाँ से यहाँ यूपी चला आया और वह लगा कि अब मेरे लिए उजले समय फेंक दिया। मैं आपसे बताऊं कि पीजीटी के सारे प्रश्न उसमें फंसे हुए थे, एक ही पेज से चार प्रश्न आए हुए थे उसमें और मुझे ध्यान में नहीं आ रहा। लेकिन वो मैंने किताब जो खरीदी थी वो धनबाद स्टेशन के सामने से मैंने झारखंड का सामान्य ज्ञान ही खरीदा था और सारा प्रश्न भूगोल का उसमें फंसा था। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि झारखंड का भूगोल से संबंधित किताब खरीद करके पढ़ेंगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा, टाइम नहीं है उतना पीजीटी के लिए। आगे यदि आप चाहें डिटेल पढ़ना तो आप पढ़ सकते हैं, मैं मना नहीं कर रहा हूं। यदि आपको बेसिक्स तैयार हो गए हैं तो उसको भी पढ़िए, नुकसान थोड़े करेगा, उससे भी लाभ ही होगा। पांचवा प्रश्न है, किस वैज्ञानिक ने वर्ष अठारह सौ नवासी में भू संतुलन शब्द गढ़ा था? ये भी बहुत आसान है, इसका ऑप्शन ए सही है, क्लेरेंस डटन। ये देखिए, ये भी मेरा सही हुआ था। अगला है, भारत में सबसे बड़ा रबड़ उत्पादक है कौन सा राज्य है? ये दिया हुआ है लिस्ट, हिमाचल प्रदेश, केरल, उड़ीसा, गुजरात। तो इसका ऑप्शन बी सही है, केरल। ग्रीन से जितना दिखा रहा हूँ यानी कि मेरे भी ये प्रश्न सही हुए हैं। रेड से जो दिखेगा आप समझ जाइए कि गलत हो गया था। और जिस समय मैं ये पेपर दे रहा था उस समय मेरी तैयारी बहुत ही अच्छी थी। फिर भी देखेंगे बहुत सामान्य सामान्य प्रश्न गलत हुए हैं, लेकिन बहुत डिफिकल्ट जो प्रश्न है जो मुझे नहीं पता था वो भी भगवान भरोसे मुझे मिल गए थे। इस वजह से मेरा मेरिट बहुत अच्छा रहा। यहाँ पे मैं धनबाद जिले से ही टीजीटी का फॉर्म भरा था। जैसे पीजीटी का होता है राज्य स्तरीय परीक्षा होती है, आपको राज्य में कहीं भी मिलेगा सर्विस करने को, लेकिन टीजीटी जिला स्तरीय होता है, जिस जिले से अप्लाई करेंगे उसी जिले में आपकी नियुक्ति होगी। तो मैं धनबाद से भरा था और प्रॉपर धनबाद में मुझे मिला भी था कॉलेज स्कूल। सातवां प्रश्न है, मेंटल के ऊपरी हिस्से की सघनता का विस्तार कितना है? देखिए ये गलत हो गया था, बहुत सामान्य प्रश्न है। इसका ऑप्शन ए सही था, तीन दशमलव दो से तीन दशमलव पाँच ग्राम प्रति क्यूब सेंटीमीटर। ठीक है। अगला प्रश्न है, जापान में केज संस्कृति का प्रयोग व्यापक स्तर पर किस लिए किया जाता है? ये मुझे बहुत स्पष्ट उत्तर नहीं पता था, लेकिन ये मेरा सही हो गया है। इसका ऑप्शन सी सही है, जापानी एम्बरजैक। अगला है, झारखंड में छोटा नागपुर पठार का सबसे बड़ा खंड है। आप झारखंड की तैयारी कर रहे हैं तो छोटा नागपुर पठार का विशेष रूप से इसको आप अध्ययन करिएगा। तो इसका ऑप्शन है रांची पठार। अगला है, भारत के दक्षिणी क्षेत्र में कौन सा सबसे बड़ा सूती वस्त्र केंद्र है?
कन्याकुमारी, मैसूर, कोयम्बटूर, हैदराबाद। तो इसका ऑप्शन सी सही है, कोयम्बटूर। दक्षिण भारत का मानचेस्टर कहा जाता है इसे, आपको पता होगा। मध्य प्रदेश की बहुउद्देश्य योजना इंदिरा सागर बांध किस नदी पर बनाई गई है? गोदावरी, कावेरी, कृष्णा, नर्मदा। इसका ऑप्शन डी सही है, नर्मदा। ये बहुउद्देशीय परियोजनाओं से संबंधित मैं एक ट्रिक पर आधारित वीडियो अपलोड किया हुआ है, आप देखेंगे उससे बहुत आपको आसानी होगी। इन सब चीज़ों से संबंधित जो भी प्रश्न आएंगे आपके गलत नहीं होंगे। आप मेरे चैनल पर जा कर के वो वीडियो देख सकते हैं, भारत के भूगोल के अंतर्गत वो पड़ा होगा। अगला है, निम्न में से कौन सा एक शैलों का निर्माण करने वाला खनिज नहीं है? क्वार्ट्ज, फेल्सपार, माइका और डी है न्यूट्रिनोस। तो इसका ऑप्शन डी सही है, यानी कि यही नहीं है। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा नारियल उत्पादक क्षेत्र है? इसको सब लोग जानते होंगे। इसका ऑप्शन ए सही है, केरल। चौदहवां प्रश्न है, निम्न व्यक्तियों का मिलान उनके संबंधित प्रतिमानों और सिद्धांतों से कीजिए। मैं एक ही मिलाया था इसमें, तीन को ए से मिलाया था। जेम्स जीन जो है ज्वार भाटा प्रतिमा, तो आप देखेंगे तीन में ए फर्स्ट में ही दिया हुआ था, इस तरह से इसका ऑप्शन यहीं से निकल गया, इसका ऑप्शन ए सही था। जितना भी मैं उत्तर आपको बता रहा हूँ ये फाइनल आंसर की के आधार पे है। मैंने अपने पेपर पे ये सब टिक रंगा पोता था, बहुत सारा चीज़ इसमें मैं हटाया हूँ। आप जानते हैं जब हम पेपर दे के आते हैं आंसर की आता है, या उससे पहले भी हम लोग बहुत बार मिलान करते हैं तो बहुत गंदा हो जाता है पेज, तो मैं साफ़ सुथरा करके आप लोगों के सामने प्रस्तुत करने का प्रयास किया हूँ। अगला है, मौसिन राम जो भारत का सबसे आर्द्र स्थान है किस राज्य में स्थित है? बहुत साधारण है, ऑप्शन डी सही है, मेघालय। किस प्रकार के वनों में पत्ते वाष्पोत्सर्जन को कम करने के लिए कांटों का रूप ले लेते हैं? तो इसका ऑप्शन बी सही है, कांटेदार वन। आप जानते हैं मरुस्थलीय क्षेत्रों में इस तरह का होता है। अगला है, निम्न में से कौन सा भारत का सबसे ऊंचा बांध है? यह भी बहुत सामान्य प्रश्न है, इसका ऑप्शन डी सही है, टिहरी बांध। विश्व का सबसे बड़ा कोयला आधारित स्पंज आयरन निर्माण सुविधा जिंदल इस्पात एवं विद्युत लिमिटेड कहाँ स्थित है? तो इसका ऑप्शन डी सही है, रायगढ़, छत्तीसगढ़। अगला है, निम्न में से कौन सा एक पश्चिमी क्षेत्र में एक अग्रणी सूती वस्त्र वितरण केंद्र है? तो इसका ऑप्शन सी सही है। देखिए वन लाइनर टाइप के ही क्वेश्चन है, अभी साधारण दिख रहे हैं, इसी में कुछ बहुत डिफिकल्ट आ जाएंगे जो आपको लगेगा कि ये कहाँ मिलेगा, इस तरह के प्रश्न मिलेंगे। आगे चलते हैं, निम्न में से भारत की सबसे बड़ी नदी द्वीप कौन सी है? ये तो सब लोग जानते हैं, मजुली, माजुली हम लोग पढ़ते हैं, इसमें मजुली लिखा हुआ है, ठीक है। अगला है, निम्न में से झारखंड का राज्य वृक्ष कौन सा है?
ये सब जो सामान्य ज्ञान पढ़ेंगे झारखंड का ना, उसमें ये मिल जाएगा। इसका ऑप्शन बी सही है, साल। संसार के सबसे युवा पर्वत कौन से हैं? आप जानते हैं हिमालय अभी भी बड़ा हो रहा है, ये युवा है, तो इसका ऑप्शन सी सही है। उत्तराखंड के किस जल विद्युत परियोजना की बिजली उत्पादन क्षमता सबसे अधिक है? तो इसका ऑप्शन सी सही है, टिहरी जल विद्युत परिसर। चौबीसवां प्रश्न देखिए, प्रायद्वीपीय पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो इसका ऑप्शन बी सही है, अनाईमुड़ी चोटी। बहुत सामान्य प्रश्न है ये सब, लेकिन प्रश्न आपको पता है 150 हैं, थोड़ा सा मुझे जल्दी जल्दी चलना होगा, तो यदि मैं बहुत जल्दी कहीं बढ़ जाऊं तो आप लोग रोक करके पाज करके इसको देख लीजिएगा। आपसे मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि जो भी ये प्रश्न है आप इसको देखिए, जो भी कंपटीशन की किताबें हैं किससे ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, क्या पूछे जा रहे हैं। और एक चीज़ और है, जो सिलेबस दिया रहता है जेएसएससी ने, उससे बाहर यहाँ पे प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं लगभग, इसलिए आप सिलेबस देखिएगा। ये नहीं कि कोई भी पेपर लेकर के सिलेबस से बाहर का भी चीज़ है तो उसको आप पढ़े जा रहे हैं, कोई मतलब नहीं है, वो सब चीज़ें आने वाला नहीं है। आप देखिए किस पोर्शन से कितने प्रश्न आ रहे हैं, उस आधार पे उसको ज़्यादा वैल्यू दीजिए, ज़्यादा इंपॉर्टेंस दीजिए और उसको ज़्यादा अच्छे तरह से तैयारी कीजिए। पच्चीसवां देखिए, लुजोन पर स्थित माउंट पिनाटुबो एक ज्वालामुखी कहाँ पर स्थित है? तो इसका ऑप्शन सी सही है, फिलीपींस में। अगला है, चट्टानों का वर्गीकरण किसके द्वारा परिभाषित किया जाता है? ये दिया है उनके रासायनिक संरचना, बनावट और निर्माण की प्रक्रिया द्वारा, केवल उनके रासायनिक बनावट द्वारा, केवल उनके बनावट द्वारा, केवल उनके निर्माण की प्रक्रिया द्वारा। तो इसका ऑप्शन ए सही है, उनके रासायनिक संरचना, बनावट और निर्माण की प्रक्रिया द्वारा होता है निर्धारित। अगला है, 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या की उच्चतम वृद्धि दर कहाँ देखी गई है? तो इसका ऑप्शन ए सही है, दादरा और नगर हवेली। ये देखिए, निम्न में से कौन सी भूकंपीय तरंगे तरल माध्यम में से यात्रा कर सकती हैं? यदि भूकंप है तो भूकंप से इससे संबंधित एक प्रश्न अवश्य रहेगा, सिलेबस में है तो पीजीटी के, तो इसको ध्यान दीजिएगा। इसका ऑप्शन ए सही है, पी तरंगे। अब उनतीसवां देखिए, दी अर्थ शिफ्टिंग क्रस्ट पुस्तक किसने लिखी है? इसका ऑप्शन सी सही है, चार्ल्स हैपगुड। ये देखिए मेरा गलत हो गया था, इसलिए मैं इसको रेड से दिखाया हूँ। तीसवां है, समीपतम टी टौरी तारे पृथ्वी से कितने दूर पर हैं? इसका ऑप्शन सी सही है। देखिए गोला मैं क्वेश्चन पे लगाया था, यानी डाउट हुआ था इसमें, फिर भी मेरा ये सही हो गया, 400 प्रकाश वर्ष। यानी कि डाउट वाले क्वेश्चन भी यदि आपके सही हो जाएं तो जो आपको आता हुआ क्वेश्चन गलत हो गया है वो कवर हो जाते हैं। दो चार क्वेश्चन और मिल जाए तो बहुत अच्छा है। इकतीसवां प्रश्न है, भारत में एशिया का पहला जल विद्युत स्टेशन कहाँ पर स्थापित किया गया था? इसका ऑप्शन बी सही है, दार्जिलिंग। निम्न में से कौन सी परत पृथ्वी की सबसे पतली परत है? इसका ऑप्शन सी सही है, पर्पटी। बहुत सामान्य प्रश्न है।
अगला है, निम्न में से कौन सा झारखंड का सबसे बड़ा क्षेत्र है? देखिए झारखंड से संबंधित है, सामान्य ज्ञान की किताब ले लेंगे सब ये सब मिल जाएगा। तो इसका ऑप्शन सी सही है, संरक्षित वन। अगला है, भारत के मालाबार तटों पर बहने वाली शक्तिशाली दक्षिणी या दक्षिणी पूर्वी हवाओं को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका ऑप्शन डी सही था, एलिफेंटा। मेरा गलत हो गया था ये। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा समुद्री शैवाल एक सुस्वाद भोजन के रूप में विभिन्न प्रकार के सूपों में प्रयोग किया जाता है? ये तो मैं कहीं पढ़ा नहीं था, मुझे पता नहीं था, फिर भी भगवान भरोसे ये मेरा सही हो गया था। इसका ऑप्शन सी सही है, वाकेम। अगला देखिए, रिक्टर पैमाना भूकंप की तीव्रता को मापने का सबसे सामान्य पैमाना है। इसमें प्रत्येक बिंदु किसका प्रतिनिधित्व करता है? तो इसका ऑप्शन बी सही है, मापे गए विस्तार में 10 गुणा बढ़ोतरी। आप जानते हैं अगला पॉइंट पिछले से 10 गुणा ज़्यादा दर्शाता है। अगला देखिए सैंतीसवां, ये मेरा गलत हो गया था। विश्व के सबसे बड़े कोयले के भंडार किस देश में है? इसका ऑप्शन ए सही था, यूएसए। ये भी मेरा गलत हो गया था। देखिए, सघन चंडका वन कहाँ स्थित है? मैंने तेलंगाना देखिए लगाया था, जबकि इसका ऑप्शन सही था डी, ओडिशा में है ये। अगला देखिए, किस देश ने बोकारो और भिलाई इस्पात संयंत्र को स्थापित करने में सहयोग दिया था? बहुत सामान्य है, इसका ऑप्शन सी सही है, सोवियत संघ। चालीसवां प्रश्न है, 1913 में किसने एक भूकंप की तरंगों का विश्लेषण कर पृथ्वी के केंद्र की त्रिज्या का निर्धारण किया? इसका ऑप्शन ए सही था, बेनो गुटेनबर्ग। इकतालीसवां है, हिमालय की काराकोरम पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो इसका ऑप्शन डी सही है, माउंट केटू। ये देखिए, विश्व का सबसे बड़ा चूना पत्थर कर्स्ट भूमि कहाँ स्थित है? तो इसका ऑप्शन डी सही है, मलारबर मैदान। ये कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया में है। और इसका आप जानना चाहेंगे कि इस पेपर का कट ऑफ क्या था, बार बार आप लोग पूछने लगते हैं कट ऑफ, तो कट ऑफ मैं आपको बता दूं कि ये ज़िले वाइज आपकी वैकेंसी थी, तो हर ज़िले का कट ऑफ अलग अलग था। मैं धनबाद से भरा था, तो धनबाद में इसका जनरल का जो कट ऑफ था वो 107 प्रश्न था, और सबसे हाईएस्ट जो कट ऑफ गया था वो धनबाद, रांची, जबकि रिजर्व जिला था, फिर भी वहाँ पे लगभग वही 106-7 क्वेश्चन के आसपास वहाँ भी कट ऑफ गया था। गिरिडीह में भी 106-7 यही कट ऑफ गया था। अन्य जगहों पे देवघर वगैरह में 100 तक कट ऑफ गया था। मैं जनरल का सारा चीज़ बता रहा हूँ ये। तो मेरा इसमें था 112 और 11वीं रैंक थी मेरी धनबाद में मेरी ग्यारहवीं रैंक थी। और गिरिडीह था या धनबाद में सबसे ज़्यादा कंपटीशन क्यों था? धनबाद एक तो जितने भी यूपी के लोग हैं या दिल्ली हरियाणा जो भी अप्लाई किए थे डायरेक्ट ट्रेन रूट पे था। दूसरा चीज़ पश्चिम बंगाल से बहुत कंपटीशन था वहाँ पे, वहाँ के बहुत सारे लड़के आए थे और ज्वाइन किए थे Geography में। बाद में बहुत दिक्कतें हो रही थी, दो चार लोगों से मैं परिचित था वहाँ पे जिनको कि शुद्ध हिंदी नहीं बोल पाते थे, क्लास में बहुत वो डिस्टर्ब हो जाते थे। इसीलिए हिंदी का फर्स्ट पेपर वहाँ पे रखा गया है कि आपको बेसिक हिंदी का नॉलेज है कि नहीं है, उसको बहुत ज़्यादा तैयारी करने की ज़रूरत हमें नहीं लगती है कि है। अगला है देखिए, कपास का पौधा किस परिवार से संबंधित है? तो इसका ऑप्शन बी सही है, मालवेसी। चौवालीस, मैग्नीटोगोर्स्क लोहा एवं इस्पात कारखाना कहाँ स्थित है? इसका ऑप्शन ए सही है, रूस। मैं पहले एमए में बच्चों को पढ़ाता था और इकोनॉमिक Geography पढ़ाता था। कई लोग मेरे चैनल से मेरे स्टूडेंट भी जुड़े हुए हैं, जानते हैं इस चीज़ को। और इकोनॉमिक Geography पढ़ाने से वर्ल्ड Geography पे कंट्रोल हो जाता है और बहुत उसका मुझे लाभ हुआ ये विषय पढ़ाने का। पढ़ाने में तो बहुत रुचिकर विषय नहीं है ये, कोई पढ़ाना नहीं चाहता है, लेकिन कंपटीशन के दृष्टिकोण से इकोनॉमिक Geography जिसका तैयार है वो हमेशा सरप्लस रहता है, मेरा ये मानना है। अगला देखिए, सतही तरंगों के लिए निम्न में से कौन सा कथन गलत है? तो इसका ऑप्शन डी सही है, वे तत्व तरंगों से पहले आते हैं। बाकी ये ऑप्शन दिया हुआ है, आप पास करिए, इसको पढ़िए, मैं आगे चलूँगा। निम्न में से कौन सा क्षेत्र शुष्क क्षेत्र के अंतर्गत आता है? ऑप्शन है मध्य महाराष्ट्र, पश्चिमी राजस्थान, हरियाणा, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। नहीं आता है दे रहा है तो अंडमान निकोबार द्वीप पर बहुत जो है कि सदाबहार वन पाए जाते हैं, यानी बारिश होती है यहाँ पे बहुत। अगला है फोर्टी सेवन, निम्न में से कौन सा झारखंड का वन्य जीव अभयारण्य नहीं है? देखिए झारखंड से सामान्य ज्ञान वाली किताब रहेगी तो वो भी इसमें मिल जाए, ये मिल जाएगा। ये सब प्रश्न नोट कर लीजिए, आप जाइए दुकान पर, देखिए कि ये सब झारखंड से, आपको मैं सिंपल एक तरीका बताता हूँ कि झारखंड की कौन सी किताब लिया जाए। यदि आप बाहर से हैं तब तो आपकी मजबूरी है, आप कुछ नहीं कर सकते हैं, मंगाना पड़ेगा आपको ऑनलाइन। यदि झारखंड में आप हैं, वहाँ के निवासी हैं या वहाँ रह रहे हैं आप, तो आप चले जाइए। और जो झारखंड से संबंधित टीजीटी में ये प्रश्न है, अभी पीजीटी का पेपर भी मैं आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करा दिया हूँ, वहाँ से आप पीजीटी का पेपर डाउनलोड कर लीजिए, उसमें देख लीजिए झारखंड से संबंधित कितने प्रश्न हैं। और किताब खरीदने जाइए, दस मिनट समय दीजिए, दो तीन किताब देखिए, जिसमें देखिए कि मैक्सिमम मैटर हमारा उपलब्ध हो जा रहा है, मिल पा रहा है, उस किताब को लेकर के आप तैयारी कीजिए। सिंपल सा तरीका है। अब इसका उत्तर देख लीजिए, इसका ऑप्शन ए सही है, भद्रा वन्य जीव अभ्यारण्य। देखिए ये मेरा गलत हो गया था, जबकि मुझे पता था भद्रा जो है कर्नाटक में है, फिर भी नहीं ध्यान न देने की वजह से ये मेरा गलत हो गया। तो ये सब चीज़ों का आपको ध्यान देना पड़ेगा। अगला है, उत्तरी अमेरिका में माउंट सेंट हेलन किसका उदाहरण है?
तो ये है ऑप्शन बी, ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण है। ज्वालामुखी से आप देख रहे हैं इसमें कई सारे क्वेश्चन आ गए हैं। अगला है, झारखंड में लाल मिट्टी अधिकतर कहाँ पाई जाती है? तो इसका ऑप्शन सी सही है, दामोदर घाटी। इसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन हमको आप देखेंगे ओझा जी की जो किताब है परीक्षावाणी की, उससे काफ़ी प्रश्न फंसे हुए थे इसमें। आप जो दूसरे किताब भी कोई पढ़ रहे होंगे उसमें भी हो सकते हैं, लेकिन मैं परीक्षावाणी ही मोस्टली मैं ज़्यादा प्रीफर किया था और परीक्षाओं में हमें उससे बहुत लाभ भी हुआ है, इसलिए मैं बार बार उसका नाम लेता हूँ। बहुत सिस्टमेटिक है और बहुत कम में और बहुत अच्छा मैटर दिया हुआ है। पचासवां देखिए, भारत के कौन से क्षेत्र जैव विविधता की दृष्टि से पृथ्वी पर हॉट स्पॉट हैं? इसका ऑप्शन बी सही है, पश्चिमी घाट और पूर्वी हिमालय। अगला देख लीजिए, वायुमंडल की लगभग मोटाई कितनी है? ये किताबों में अलग अलग मिल जाएगा, लगभग में है, भगवान भरोसे ही सही, एक हज़ार किलोमीटर इसमें दिया हुआ था, मैंने ये मारा, सही हो गया। आगे देखते हैं, 2014 के अनुसार विश्व में लोहे का सबसे बड़ा उत्पादक है, इसका ऑप्शन बी सही है, चीन। अगला देखिए, यदि वर्ष उन्नीस सौ बानवे में जन्म दर उनतीस प्रतिशत थी और मृत्यु दर दस प्रतिशत थी तो उन्नीस सौ बानवे में वृद्धि दर है। तो ये बहुत सिंपल है, आप निकाल सकते हैं। अगर जो ये नहीं निकाल सकते हैं तो आप परीक्षा भी नहीं निकाल सकते हैं। इसका ऑप्शन डी सही है, उन्नीस परसेंट। अगला प्रश्न है, वह प्रक्रिया जिसमें मानसून के वापसी के दौरान आकाश साफ रहता है, तापमान बढ़ जाता है और आर्द्रता उच्च होती है, दिन का तापमान उच्च होता है और रातें ठंडी और सुहावनी होती है, को क्या कहते हैं? तो इसका ऑप्शन डी सही है, अक्टूबर की गर्मी कहते हैं। अगला देखिए, पृथ्वी का निम्न में से कौन सा भाग सबसे गर्म है? इसका ऑप्शन बी सही है, आंतरिक कोर। अगला है, निम्न में से कौन सी बागान की फसल नहीं है? तो रबड़, काफी, ईख। ईख को कुछ लोग रखते हैं, कुछ लोग नहीं रखते हैं, लेकिन यहाँ पे बाजरा तो बिल्कुल नहीं है, तो इसका ऑप्शन ए सही है। अगला है, कर्स्ट क्षेत्र में पाए जाने वाले गुफानुमा मार्ग जिनके रास्ते घुमावदार होते हैं और ऊंचाई में बहुत कम परिवर्तन होते हैं, क्या कहलाते हैं? तो इसका ऑप्शन बी सही है, साइनस गुफा मार्ग। देखिए ये भी हमको पता नहीं था, लेकिन साइनस नाक टेढ़ी हो जाती है, उसको साइनस वाली बीमारी कहते हैं। वहीं से मैं इसको थोड़ा सा कंसेप्ट लगाया। हम लोग परीक्षा में बहुत विद्वान भी हो जाते हैं, साधारण प्रश्न को कठिन बनाते हैं और कठिन प्रश्न को बहुत सामान्य बना देते हैं। तो यहाँ कठिन को सामान्य बना दिया हूँ, अब बहुत सामान्य प्रश्न को मैं कठिन बना करके गलत भी कर दिया हूँ, अभी आगे दिखेगा वो भी कमाल। आगे देखिए, किन क्षेत्रों में ऊष्मीय दबाव अपक्षय होता है? तो इसका ऑप्शन सी पर्वत मैंने लगाया है। देखिए यहाँ पे विद्वता बहुत सामान्य प्रश्न था, लेकिन मैं यहाँ पे विद्वता लगाया ऊष्मीय दाब। ऊष्मीय दाब मतलब ठंडा होगा पर्वतों पर, फिर वो जम जाएगा, फट जाएगा। और ये नहीं देख रहा हूँ कि मरुस्थल में जो है ताप की वजह से अपक्षय ज़्यादा होता है। तो इसका ऑप्शन डी सही था, मेरा गलत था ये मरुस्थल। ठीक है, अगला देखिए, भौतिक अपक्षय में मिट्टी और शैलों का वायुमंडलीय अवस्थाओं जैसे जल, दबाव, बर्फ और ताप के प्रत्यक्ष संपर्क में आने के कारण अवखंडन होना शामिल है। इसे यह भी कहा जाता है, क्या कहा जाता है भाई? इसका ऑप्शन दिया हुआ है यांत्रिक अपक्षय, विसर्जन, कार्बोनेशन, कृत्रिम अपक्षय। तो इसका ऑप्शन ए सही होगा, यांत्रिक अपक्षय। अगला है, झारखंड के कौन से जिले में सारंडा वन स्थित है? ये भी झारखंड से संबंधित है। झारखंड की किताब लेने जाइए तो ये सारे प्रश्न मिला लीजिए कि उसमें मिल रहे हैं कि नहीं। जो जिसमें मिले उस किताब को आप खरीदिए। बार बार हमसे लोग मेल कर रहे हैं, व्यक्तिगत रूप से पूछ रहे हैं या कमेंट कर रहे हैं, सर किताब कौन सी ली जाए। तो मैं इसलिए कई बार इस चीज़ को बता रहा हूँ कि इन प्रश्नों को नोट कर लीजिए, चले जाइए दुकान पे जाके देखिए किस किताब में ये सारे मिल पा रहे हैं, जिसमें मैक्सिमम मिलेंगे वो हमारे लिए सबसे बेहतर किताब होगी। जितनी पतली हो, जितना अधिक मैटर हमारे काम लायक हो मिल जाए उतना ही अच्छा है। तो इस तरह से आप देखिएगा, मैं बार बार इस चीज़ को बता रहा हूँ क्योंकि उसकी ज़रूरत है, उसके बिना आप ये परीक्षा नहीं निकाल पाएंगे। झारखंड से संबंधित काफ़ी प्रश्न मिलते हैं। तो इसका ऑप्शन ए सही है, पश्चिमी सिंहभूम, ये मेरा सही था। अगला है, जापान में मछली पालन के संबंध में एम ए एफ एफ का पूर्ण रूप है। तो इसका ऑप्शन डी सही था, ministry of agriculture forest and fisheries, ये मेरा गलत हो गया था। अगला है, यह कथन किसने कहा था? चंद्रमा ने मूल रूप से पृथ्वी के जलीय और वायवीय भागों से जल और वायु ली होगी और उसका वायुमंडल भी रहा होगा। तो इसका ऑप्शन ए सही था, मैं बी लगाया हूँ, आप देख रहे होंगे। तो ए सही था, डेविड ब्रूस्टर। मैं कथन से संबंधित भी एक वीडियो बनाया हूँ, जियोग्राफिकल थॉट वाला जो फोल्डर आप खोलेंगे उसमें मिल जाएगा, और उसमें इसको भी मैं दिया हूँ। जितने भी अभी तक परीक्षाओं में आए हुए थे मैंने वहाँ पे उसको एक जगह ला करके रखा है, उसको आप देखिए, निश्चित रूप से उससे फ़ायदा मिलना चाहिए। अगला है, दक्षिणी अमेरिका में लौह अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक है। तो दक्षिण अमेरिका में तो सिंपल कर दिया ये, तो इसका ऑप्शन ए सही है, ब्राजील। अगला है, भारतीय रबर बोर्ड कहाँ स्थित है? देखिए ये मेरा गलत हो गया था, इसका ऑप्शन सी सही था, केरल। अगला है, जॉर्ज एयरी की परिकल्पना के अनुसार धरातल से 8848 मीटर ऊपर हिमालय के लिए पर्वत के नीचे की तरफ जाता हुआ हल्के पदार्थ का प्रक्षेपण होना चाहिए। यह प्रक्षेपण कितनी गहराई तक पहुंचा होना चाहिए? इसका कैलकुलेशन दिया हुआ है, आप प्राट और एयरी का थियरी पढ़ लीजिएगा। इसका ऑप्शन ए सही है, अस्सी हजार मीटर। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा नियम एरी के भू संतुलन प्रतिमान का आधार था? देखिए ये आ गया एरी से, आइसोस्टेसी संबंधित प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो इसका ऑप्शन सी सही है, पास्कल का नियम। अगला है, वायुमंडल किस आधार पर दो प्रमुख परतों होमोस्फीयर और हेट्रोस्फीयर में विभाजित है? ये बहुत ही सामान्य प्रश्न है, परीक्षा वाणी में उठाएंगे वायुमंडल का जब विभाजन देखेंगे तो सीधे सीधे लिखा है कि रासायनिक आधार पर इसको जो है कि बांटा गया है होमोस्फीयर और हेट्रोस्फीयर पर। अब मैं ये प्रश्न गलत कर दिया था, इसका ऑप्शन बी सही होगा। निम्न कथनों में से कौन सा रोड़ी के लिए सही है? रोड़ी मतलब स्क्री की बात कर रहा है, ये भी हमारे लिए बहुत कठिन था और ये हमसे गलत हो गया। तो दिया है ऑप्शन, यह बेहद अस्थिर है और इसमें ढीले कोणी ब्लॉक होते हैं। बी दिया है, यह चट्टान निर्माण का एक उत्पाद है। सी दिया है, यह अपक्षय प्रक्रिया से अप्रभावित रहता है। और डी है, यह पृथ्वी के अंदर की तरफ स्थित है। तो इसका ऑप्शन ए सही था, यह बेहद अस्थिर है और इसमें ढीले कोणीय ब्लॉक होते हैं। इसको चाहें तो आप गूगल पे जाकर के स्क्रीन डाल करके सर्च कर लीजिएगा, आपको डिटेल इसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। अगला प्रश्न है, 2012-13 के अनुसार निम्न में से भारत में कौन सा सबसे बड़ा चावल उत्पादक राज्य है? तो इसका ऑप्शन डी सही है, पश्चिमी बंगाल। क्वेश्चन के पैटर्न को समझिए, कहाँ से क्वेश्चन पूछ रहा है, उससे संबंधित ये चावल पूछ दिया है तो आप भारत के जितने भी खाद्यान्न हैं उसके उत्पादन में कौन है उसको आप तैयार कर लेंगे। एक प्रश्न ऐसे तैयारी होता है, ये नहीं कि चावल का रट के आप बैठ गए, आप बाजरा पूछ दिया, आप मुंह बना के बैठ जाइए फिर। इसलिए क्वेश्चन जिस टॉपिक से उठ रहा है उस टॉपिक को आपको पूरा कंप्लीट कवर करना होगा। अगला है, झारखंड में निम्न में से कौन से जिले में सबसे अधिक वन भौगोलिक क्षेत्र के प्रतिशत के रूप में है? आप देखिए ये भी झारखंड से संबंधित आ गया, तो इसका ऑप्शन ए सही है, चतरा। यानी वन आपको देखना पड़ेगा, भारत हो या झारखंड हो, वन से संबंधित प्रश्न देख रहे हैं आप, दो तीन आ गया है, तो वन हर हाल में आपको तैयार करना होगा झारखंड का। अगला है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में लिंग अनुपात सबसे अधिक है? यानी कि पॉपुलेशन से दे रहा है तो उसको आप देख लीजिएगा, सामान्य प्रश्न होते हैं। पीजीटी का भी पेपर मैं बताया आपको कि इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध है, आप वहां से डाउनलोड करके उसे भी आप देख सकते हैं। और उसमें भी देखेंगे कि इस तरह से सेंसस डाटा से संबंधित चार पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन बी सही है, केरल, बहुत सामान्य था। अगला है, नेशनल जियोग्राफिकल सोसाइटी के अनुसार मेंटल की मोटाई कितनी है? बहुत सामान्य है, उनतीस सौ किलोमीटर। अगला है, केला जो एक उच्च उत्पादकता का स्टार्च युक्त सदाबहार उपज है, कहाँ उगाया जाता है?
तो इसमें ये ऑप्शन दिया हुआ है, आप देख लीजिएगा, इसका ऑप्शन सी सही था, निम्न भूमि आर्द्र उष्णकटिबंध। अगला है, मलेशिया में कोको के साथ कौन सी फसल उगाकर अंतर फसल की शुरुआत की गई थी? ये मेरा गलत हो गया था, इसका ऑप्शन डी सही है, नारियल। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा एक भारत में सूती वस्त्र मिल का प्रकार नहीं है? ये भी मेरा गलत हो गया था, इसका ऑप्शन ए सही है, फेंटने की मीलें, ये इससे संबंधित नहीं है, जबकि कर्तन, बुनाई या कंपोजिट मिलें ये सभी सूती वस्त्र से संबंधित है। अगला देखिए, एड्रियाटिक समुद्र के पूर्व के देशों की दिनारी कास्ट बेल्ट, जहां कर्स्ट भूमि का पूरा समूह मिलता है और चूना पत्थर की घोल प्रक्रियाएं भूमि पर हावी होती हैं, इसे क्या कहा जाता है? तो इसका ऑप्शन ए सही है, होलोकर्स्ट। अगला है, शैलों की सतही परतों के ढीला होने और उतरने के कारण उनका अवखंडन क्या कहलाता है? दिया हुआ ऑप्शन ब्लॉक अवखंडन, अपघर्षण, अपपर्णन, जलयोजन। तो इसका ऑप्शन सी सही है, अपपर्णन। देख रहे हैं ये दोनों प्रश्न मेरा सही था। अगला देखिए, यहाँ पे ये प्रश्न मेरा गलत हो गया था। क्या है प्रश्न? 2013-14 के प्रति व्यक्ति इस्पात खपत और लौह अयस्क तथा इस्पात के आयात के वितरण के अनुसार इस्पात की प्रति व्यक्ति खपत क्या थी? इसका सही आंसर था डी, उनसठ किलो, 59 केजी। अगला है, सबसे पवित्र जैन तीर्थ श्री शिखर जी झारखंड की किस पहाड़ी पर स्थित हैं? तो ये सब लोग जानते हैं, आपका ये धार्मिक स्थल है, पर्यटक स्थल के रूप में भी ये डेवलप हुआ था, इसको लेकर के बहुत विवाद भी हुआ था अभी झारखंड में। तो ये है ऑप्शन ए, पारसनाथ पहाड़ियाँ। अगला है, निम्न में से भारत का पहला जल विद्युत स्टेशन कौन सा है? तो इसका ऑप्शन ए सही है, सिद्रपोंग जल विद्युत स्टेशन। आगे चलते हैं, निम्न में से कौन सा कारक सूती वस्त्र उद्योग के स्थानीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? तो इसका ऑप्शन बी सही था, कच्चा सूत, बाजार और परिवहन की उपलब्धता। ये ठीक है, अगला चलते हैं। अपघर्षण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा कण अवखंडित हो जाते हैं, यह क्या है? तो ऑप्शन दिया है, इसका ऑप्शन डी सही था, भौतिकी अपक्षय में प्राथमिक प्रक्रिया है। अगला चलते हैं, आग्नेय और कायांतरित शैलों में खनिजों की कम मात्राओं और अधिक मात्राओं को क्रमशः कहते हैं। तल एवं छिद्र, छिद्र एवं परतें, परतें और तल, परतें और छिद्र। तो इसका ऑप्शन बी सही है, छिद्र एवं परतें। अगला है, निम्न में से कौन से उत्पादकों के लिए भारत विश्व में प्रथम है? तो इसका ऑप्शन डी सही है, स्पंज आयरन।
अगला देखिए, निम्न में से किसने 1755 में नेबुलार परिकल्पना विकसित की? नेबुलर हाइपोथेसिस की बात कर रहा है, इसका ऑप्शन बी सही था, इमैनुअल कांट ने। अगला देखिए, झारखंड में वन क्षेत्र का विस्तार कितना है? ये लगभग दिया है इतने से इतने स्क्वायर किलोमीटर। मैं इसका कैलकुलेशन किया था और जल्दी जल्दी वे पता नहीं कैसे इसको गलती कर दिया, ये एक प्रश्न मेरा गलत हो गया, मैं डी लगा दिया जबकि इसका ऑप्शन सी सही था। ठीक है, अगला चलते हैं। नेबुलार परिकल्पना के किस प्रतिमान में सूर्य और ग्रहों के बीच कोणीय वेग वितरण की मुख्य समस्या है? देखिए, हाइपोथेसिस पढ़ना है तो आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा, अंदर से क्वेश्चन बना के पूछ रहा है। इसका ऑप्शन सी सही था, लाप्लासियन प्रतिमान। अगला प्रश्न है, दरारों में उगी हुई पौधों की जड़ें जो चारों ओर की शैल पर दबाव डालती हैं, अंत में जड़ें बढ़कर शैलों को तोड़ देती हैं, यह किसका उदाहरण है? तो इसका ऑप्शन डी सही है, भौतिकी अपक्षय का। अगला प्रश्न है, जापान में समुद्र फेनी को सुखाया जाता है, पट्टियों के रूप में काटा जाता है और एक नमकीन और चबाने वाले स्नैक के रूप में खाया जाता है। जापान में इसे कहा जाता है। अब हमको क्या पता, ये तो नहीं पता था, ये मेरा गलत हो गया, मैक्सिमम लोगों का गलत हो गया। इसका ऑप्शन बी सही है, ईका। अगला है, किस वर्ष में भिलाई इस्पात संयंत्र को स्थापित किया गया था? ये सन दे दिया है, सन वाले जो डाटा आधारित प्रश्न होते हैं वो बहुत गड़बड़ होते हैं, तो इसका मेरा सही हो गया था, ऑप्शन ए सही है, 1955 में। अगला है, भारत में काली मिट्टी वाले दक्षिणी क्षेत्र की मुख्य फसल है सेब, बादाम, खुबानी और डी ऑप्शन है ज्वार। तो इसका ऑप्शन डी सही है, ज्वार। अगला प्रश्न है, निम्न में सबसे बड़ा कोयला उत्पादक देश है? तो बहुत आसान है, इसका ऑप्शन ए सही है, चीन। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा राज्य भारत का मानचेस्टर कहलाता है? तो भारत का मानचेस्टर, इसका ऑप्शन सी अहमदाबाद। आप देखे होंगे उपनाम से भी संबंधित मैं वीडियो बनाया हूँ, उसमें देखे होंगे मुंबई को भी मानचेस्टर कहा जाता है, अहमदाबाद को भी कहा जाता है। ये सब थोड़ा सा कन्फ्यूजन वाले हैं, तो इसमें मुंबई दिया ही नहीं था तो अहमदाबाद होगा, यदि अहमदाबाद नहीं रहता मुंबई तो मुंबई हो जाता। ठीक है, आगे चलते हैं। सिलिकेट और कार्बोनेट खनिजों को प्रभावित करने वाली रसायनों से होने वाली अपक्षय प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो इसका ऑप्शन ए सही है, जलीय विश्लेषण, हाइड्रोलिसिस। अगला है, Indian state of forest report 2013 के अनुसार बहुत ही सघन वन की श्रेणी किसका वर्णन करती है? तो मैं फॉरेस्ट रिपोर्ट जो लेटेस्ट है वो अपलोड किया हूँ, मेरे चैनल पर उपलब्ध है, आप उसको देख लीजिएगा, उससे आपका काम हो जाएगा। झारखंड का अलग से आपको देखना पड़ेगा। तो इसका ऑप्शन ए सही है, पेड़ों की छतरी की 70% से अधिक सघनता वाले सभी जमीन इसके अंतर्गत आते हैं। अगला है, जापान की कौन सी बंदरगाह पर सबसे अधिक रूसी केकड़ों के जहाज आए? अब ये कैसे पता चलेगा, इतना कौन पढ़ता है, भगवान भरोसे लगाया और देखिए ये सही हो गया। इसका ऑप्शन ए था, मोम्बेत्सु। ठीक है, आगे चलते हैं। निम्न में से किस प्रकार के वन झारखंड में नहीं पाए जाते हैं? ऑप्शन आप देख लीजिए। इसका उत्तर था डी, नम उच्च पर्वतीय वन। आप समझ रहे हैं कि झारखंड जो है पठारी क्षेत्र है, ऊंचे ऊंचे पर्वतों का वहाँ पे अभाव है। अगला है, किस राज्य में बोकारो इस्पात संयंत्र स्थित है? गजब बात है, झारखंड में आप आए हैं तो झारखंड का ही पूछ रहा है, ये झारखंड में है, बहुत सामान्य प्रश्न है। अगला है, निम्न में से भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो जो दिया हुआ है इसमें से आपको पूछ रहा है, तो इसका ऑप्शन सी सही है, कंचनजंगा। अगला है, मोह की कठोरता की स्केल के अनुसार निम्न में से कौन सा पदार्थ सबसे कठोर है? देखिए बहुत सारा चीज़ मैं फार्मूले पर तैयार किया था, इसका भी मैं एक फार्मूला बनाया था जो कठोरता हार्डनेस की बात है। तो सबसे ऊपर से नीचे की तरफ वाला जो टॉप फोर था उसका मैं बनाया था। तो इसका फार्मूला था क्वाटोकोडी। देखिए यहाँ पे मैं लिखा हूँ, क्वा से क्वार्ट्ज हो गया, इसका सेवन हार्डनेस होता है। टो से टोपाज हो गया, इसका एट हार्डनेस होता है। को से कोरंडम हो गया, इसका नाइन हार्डनेस होता है। और डी आई से डायमंड हो गया, टेन हार्डनेस होता है। सबसे हार्ड टेन होता है और सबसे कम ये जो टॉप फोर है उसमें कौन है? क्वार्ट्ज है। तो इसमें देख लीजिए किसको दिया है, कोरंडम दिया है। तो इसमें सबसे कठोर कौन है? डायमंड तो दिया नहीं है, हीरा दिया नहीं है, तो उसके बाद से नौ नंबर हार्डनेस का बचता है कोरंडम। इस तरह से इसका ऑप्शन डी सही था। काफ़ी लोगों का ये प्रश्न गलत हो गया था। एक आध वीडियो और मैं बनाया हूँ, उसमें भी इस चीज़ को, इस फार्मूले को बताया हूँ, क्वाटोकोडी, याद रखिए, इससे आपको कहीं भी ये गलत नहीं होगा। और पूछता है तो यहीं से। और सबसे कम हार्डनेस किसी का होता है तो वो होता है टाल्क, उसका वन होता है। हमारा ग्रेजुएशन में जियोलॉजी भी रहा है बी एच यू में, तो ये सब चीज़ों को थोड़ा सा हम लोग डिटेल देखे भी हैं, ये सब खनिज वगैरह को जानते भी हैं। आगे है, नदी में पाई जाने वाली एक छोटी जापानी मछली को लकड़ी और पत्थर से बने याना नामक एक छोटे बांध का प्रयोग करके पकड़ा जाता है, जिसे कहते हैं। इसका ऑप्शन सी सही था, आयु। अगला देखिए, कुर्ग जिले की ब्रह्मगिरी पहाड़ियों में से कौन सी नदी निकलती है? तो कावेरी कहाँ से निकलती है? ब्रह्मगिरी से, का ब्रह्म। तो अगला देखते हैं, निम्न में से किस राज्य में कार्डामम पहाड़ियाँ स्थित है? कार्डेमम हिल्स की बात कर रहा है, तो इसका ऑप्शन ए सही है, केरल एवं तमिलनाडु, ये दोनों में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत का कौन सा राज्य भारत के भूकंपीय जोन फिफ्थ सबसे उच्च इसको कहा जाता है के अंतर्गत नहीं आता है? तो इसमें आप देखेंगे उत्तराखंड, यानी हिमालय तो इसके अंतर्गत आता ही आता है, तो उत्तराखंड हिमालय का हिस्सा है, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश उसी का हिस्सा है, जम्मू कश्मीर उसी का हिस्सा है, मध्य प्रदेश उसका हिस्सा नहीं है। तो आसानी से इसको आप अलग कर सकते हैं, तो इसका ऑप्शन डी सही है। अगला है, कोपेन के मौसम के प्रकारों के अनुसार मरुस्थलीय मौसम का मध्य अक्षांश किन अक्षरों द्वारा दर्शाया जाता है? यानी कि कोपेन और थानथ्वेट का जो क्लासिफिकेशन है उसको देख लीजिएगा, हर परीक्षा में एक दो प्रश्न आता है और ये गलत हो जाता है। तो इसका ऑप्शन सी सही था, बी डब्ल्यू स्मॉल के। अगला है, निम्न में से किस जल विद्युत संयंत्र की जल विद्युत ऊर्जा उत्पादन क्षमता सबसे अधिक है? आप जानते हैं चीन का है ये थ्री गार्जेस बांध, तो ऑप्शन ए सही है। अगला है, वायुमंडल की किस परत में उल्काएं जलती हैं? इसका ऑप्शन ए सही है, मध्यमंडल, मेसोस्फीयर। बहुत सामान्य प्रश्न है, मैं इसको गलत कर गया था, मैं डी लगाया था थर्मोस्फीयर। तो समझ सकते हैं कि कुछ जानते हुए प्रश्न गलत हो जाते हैं, इतना एग्जाम का प्रेशर होता है और सबका गलत होता है, जितने लोग आप परीक्षा दे रहे हैं आप समझते होंगे, और आने के बाद उस प्रश्न का बहुत दुख होता है। लेकिन परीक्षा देते देते इतना अनुभव हो जाना चाहिए कि जो प्रश्न गलत हो गया उसका दुख नहीं होना चाहिए। लेकिन यदि निगेटिव मार्किंग नहीं है तो हमें कुछ जो प्रश्न नहीं आ रहे थे, क्या उतने क्वेश्चन आपको मिल गए हैं? अगर मिल गया है तो आपका पेपर अच्छा हो गया है, यदि उतना नहीं मिला तो समझिए तब आपका पेपर खराब हो चुका है। अगला प्रश्न है, ग्रहाणु सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? तो इसका ऑप्शन ए सही है, थॉमस चैम्बरलिन और फॉरेस्ट मल्टन ने। सिद्धांत से संबंधित मेरा वीडियो है जियोग्राफिकल थॉट में, आप उसको जाके देख सकते हैं, मेरा पहला ही वीडियो है उस फोल्डर में और बहुत उपयोगी, हर परीक्षा में उससे प्रश्न आते हैं। अगला है, निम्न में से कौन सा भारत का सबसे पहला धातु इस्पात संयंत्र है? तो इसका ऑप्शन सी सही है, Visvesvaraya iron and steel limited. अगला है, 2011 की जनगणना के अनुसार कौन से केंद्र शासित प्रदेश का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? तो इसका ऑप्शन सी सही है, चंडीगढ़। आपका इस पेपर से ये आइडिया भी लग जाएगा कि मेरी ग्यारहवीं रैंक थी और इतने प्रश्न साधारण गलत हुए, फिर भी मेरा सिलेक्शन हुआ। आप कितना इसमें कर पा रहे हैं, इसको ईमानदारी से अगर जो अपना विश्लेषण करेंगे तो समझेंगे कि आप किस तैयारी के लेवल पे हैं। अगला चलते हैं, 2015 के दौरान निम्न में से किस देश ने सबसे अधिक डॉलर मूल्य का लौह अयस्क आयात किया? तो इसका ऑप्शन डी सही है, चीन ने। आप जानते हैं चीन सबसे बड़ा लौह अयस्क उत्पादक देश है और लौह अयस्क का सबसे बड़ा आयातक भी है, इसीलिए आयरन स्टील का भी सबसे बड़ा वो उत्पादक है। अपने यहाँ तो वो लौह अयस्क उत्पादित करता ही है सबसे ज़्यादा, दूसरे जगहों से ही बना मंगाता है, क्योंकि उसके यहाँ आयरन स्टील इंडस्ट्री बहुत काफ़ी बड़े पैमाने पर है, उसके लिए कच्चा माल उसका देश में ही उपलब्ध नहीं हो पाता है उतना, इसलिए वो आयात करता है। अगला है, गड्ढे और गुफाओं सहित भूमिगत जल निकासी प्रणालियाँ किस प्रकार की भौगोलिक स्थिति की विशेषता है? तो इसका ऑप्शन सी सही है, कार्स्ट, यानी कि कार्स्ट लैंड की बात कर रहा है। अगला है, देशांतर या संपीड़नीय भूकंपीय तरंगों को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका ऑप्शन ए सही है। ये बहुत सामान्य, किसी भी किताब में देखेंगे तो संपीड़नीय तरंग इसको पी तरंगों कहा गया, ये मेरा गलत हो गया था। अगला है, निम्न में से कौन सा देश ईख का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो इसका ऑप्शन डी सही है, ब्राजील। अब प्रेजेंट टाइम में कौन है उसको आप लोग देख के जाएंगे। अगला है, कौन सी परत में वायुमंडल के कुल गैसीय द्रव्यमान का लगभग पचहत्तर प्रतिशत हिस्सा है? तो इसका ऑप्शन डी सही है, क्षोभ मंडल। अगला है, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अनुसार भारत का कौन सा राज्य सबसे अधिक बाढ़ग्रस्त है? तो बाढ़ग्रस्त में ऊपर से नीचे आप इसको देख लेंगे, कहीं भी मिल जाएगा। इसका ऑप्शन सी सही है, उत्तर प्रदेश, जो इसमें दिया हुआ है। अगला है, फांगपुई जिसे नीला पर्वत भी कहते हैं, निम्न में से किस पर्वत श्रृंखला में स्थित है? तो इसका ऑप्शन सी सही है, पूर्वांचल रेंज में है। अरावली, सतपुड़ा, विंध्य इधर का है, नाम देख के ही लग रहा है ये पूर्वांचल का कुछ फांगपुई टाइप का लग रहा है, तो उधर से उस आधार पर ये सही हो गया। अगला है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में कितने कृषि क्षेत्र हैं? तो इसका ऑप्शन सी सही है, छः। देखिए ये भी बहुत रटा रटा है प्रश्न, ये गलत हो गया। अगला प्रश्न है, विश्व ऊर्जा परिषद के अनुसार 2016 के दौरान विश्व में कोयले की खपत है। ये आपको भी नहीं पता होगा अभी फिलहाल, मुझे भी नहीं पता था, इसलिए ये गलत हो गया। इसका ऑप्शन बी सही है, 7800 मिलियन टन। अगला देखिए, झारखंड में त्रिकुट पहाड़ियाँ किस नदी का उद्गम स्थल हैं? जो है इसका ऑप्शन बी सही है, मयूराक्षी नदी यहाँ से निकलती है। ये आपको झारखंड का सामान्य ज्ञान खरीदेंगे तो उसमें मिल जाएगा, उसमें दिया था, मैं इसको नहीं पढ़ पाया था उस समय, गलत हो। अगला देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक जनसंख्या वाला मेट्रो शहर है, तो इसका ऑप्शन बी सही है, मुंबई। अगला, 2015 में किस देश के द्वारा सबसे अधिक डॉलर मूल्य का कोयला निर्यात किया गया? तो इसका ऑप्शन डी सही था, ऑस्ट्रेलिया। अगला है, निम्न में से किस क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वर्षा वन नहीं पाए जाते हैं? तो इसका ऑप्शन बी सही है, हिमालय का तराई क्षेत्र। अगला है, निम्न में से भारत का कौन सा राज्य मानसून वनों का हिस्सा नहीं है? तो मानसून वनों का हिस्सा देखिए छत्तीसगढ़ हो गया, महाराष्ट्र हो गया, झारखंड हो गया, ये मानसूनी वन यहाँ पाए जाते हैं। डी है गुजरात, ये ऑप्शन सही था। अगला है, व्यापार अर्थशास्त्र के अनुसार 2016 में निर्यातित कपास का मूल्य क्या था? ये कौन पता करता है भाई, ये नहीं पता था, लेकिन ईश्वर सही थे और ये मेरा तुक्का सही बैठ गया। इसका ऑप्शन ए सही था, नौ सौ उनहत्तर दशमलव छः एक यू एस डी मिलियन। ठीक है, अगला प्रश्न है, समुद्र की दीवार पर मधुमक्खी के छाते की तरह के पत्थर नमक से होने वाले अपक्षय का उदाहरण है, जिसे कहा जाता है। ये भी मुझे नहीं आ रहा था और ये लेकिन गलत हो गया, इसमें भगवान ने साफ नहीं दिया। इसका ऑप्शन सी सही था, टाफोनी। देखिए कैसा मधुमक्खी के छाते की तरह दिखता है, यहाँ पर मैं फोटो लगाया हूँ, यही है टाफोनी का फोटो। ये ऐसा होता है, आप चाहें तो नेट पे डाल करके टाफोनी इंग्लिश में इधर लिखा हुआ है, इसे लेकर के सर्च करेंगे, आपको एक से एक फिगर देखने को मिलेगा, बहुत रोचक देखने में लगता है। अगला है, किस प्रकार की चट्टानों में विभिन्न खनिज तलों या परतों में होते हैं? बहुत सामान्य प्रश्न है, इसका ऑप्शन सी सही है, अवसादी चट्टान। अगला है, गुरी विद्युत परियोजना जिसे साइमन बोलिवर जल विद्युत स्टेशन भी कहते हैं, कहाँ स्थित है? ये नहीं पता था, गलत हो गया। इसका ऑप्शन बी है, वेनेजुएला में है ये। अगला है, वायुमंडल की कौन सी परत को आयन मंडल भी कहते हैं? इसका ऑप्शन डी सही है, थर्मोस्फीयर। अगला देखिए, सर जॉर्ज एरी की अवधारणा किस वर्ष में प्रस्तावित की गई थी? देखिए सब सन ईस्वी ये सब बहुत टेंशन हो जाता है मुझे, किसका किसका याद करेंगे, आप लोगों को भी इसका दिक्कत होता होगा। तो इसका ऑप्शन बी सही है, 1855। अगला है, पृथ्वी की कौन सी परत में मुख्य रूप से लोहे और मैग्नीशियम के सिलिकेट होते हैं? तो आप जानते हैं सीमा, सिलिकॉन और मैग्नीशियम उसमें होता है, तो इस तरह से ये मेंटल के अंतर्गत आता है, तो इसका ऑप्शन ए सही है, मेंटल। अगला देखिए, 2012-13 के अनुसार निम्न में से कौन सा सबसे बड़ा सूती वस्त्र उत्पादक राज्य है? अब 2012-13 के अनुसार पूछ रहा है, यानी एनसीईआरटी का भी रोल हो जाता है इन परीक्षाओं में। तो इसका ऑप्शन ए सही है, राजस्थान। जो दिया गया है इन्हीं में से आपको देना है, ओडिशा, बिहार, झारखंड, राजस्थान। अगला देखिए, इसमें दिया हुआ है कॉटन प्रोड्यूसिंग स्टेट जो है, पहले नंबर पर गुजरात है, दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र है और तीसरे नंबर पर तेलंगाना है। ये करेंट का मैं बता रहा हूँ, 2023 की बात है ये। आगे है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व है तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, सब लोग जानते हैं, ऑप्शन बी सही है। अगला है, विश्व राजनैतिक और भौगोलिक सीमाओं व भूकंपीय गतिविधि के आधार पर कितने फ्लिन इंगडन क्षेत्रों में विभाजित है? इसका ऑप्शन बी सही है, सात सौ चौवन। इसको याद कर लेंगे आप लोग। अगला देखिए, Anson iron and steel group, N steel group की पूर्ण स्वामित्व वाली उप कंपनी एन स्टील माइनिंग किस देश की सबसे बड़ी लौह अयस्क उत्पादक है? ऑप्शन सी सही है, चीन। अगला है, भारत में स्पॉन्ज आयरन मुख्य रूप से उत्पादन की किस विधि द्वारा उत्पादित किया जाता है? तो इसका ऑप्शन ए सही है, कोयला आधारित है ये। अगला है, निम्न में से कौन सा ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा लौह अयस्क खनन केंद्र है? तो इसका ऑप्शन बी सही है, सभी किताबों में मिलता है, हमर्सली माइंड।
अगला देखिए, एयरी के भू संतुलन, एयरी के तो पीछे पड़ गया है, एयरी के भू संतुलन के सिद्धांत के अनुसार विभिन्न स्तंभों की सघनता निम्न में से किस मापदंड के अनुसार नहीं बदलती है? तो इसका ऑप्शन सी सही था, गहराई। बहुत गहराई से मैं नहीं पढ़ा था, इसीलिए गहराई से इसका मेरा भी नाता नहीं रहा और ये प्रश्न मेरा गलत हो गया। अगला देखिए, मौसम के वर्गीकरण के आधार पर संभावित वाष्पन उत्सर्जन की अवधारणा किसके द्वारा दी गई है? तो इसका ऑप्शन बी सही है, थानथवेट के द्वारा दी गई, ये सब लोग जानते हैं, बेस है उनका। अगला है, निम्न में से कौन सी नदी छोटा नागपुर पठार से नहीं निकलती है? तो इसका ऑप्शन ए सही है, सोन नदी, आप जानते हैं अमरकंटक पहाड़ी से ये निकलती है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा भारत का सबसे ऊंचा बांध है? तो इसका ऑप्शन सी सही है, भाखड़ा बांध। बहुत लोग याद किए होंगे टिहरी बांध, अरे हाँ भाई ठीक है वो, लेकिन यहाँ ऑप्शन में नहीं है टिहरी बांध, यहाँ पे जो ऑप्शन दिया है उसमें भाखड़ा बांध सबसे ऊंचा है। अगला प्रश्न है, नेबुलर चक्रिका प्रतिमान में सबसे बड़ी अनसुलझी समस्या क्या है? मुझे भी नहीं पता चला। इसका ऑप्शन सी सही है, ग्रहाणु प्रतिमान। पृथ्वी की उत्पत्ति से खूब उठाया है प्रश्न। आगे चलते हैं, सेब जैसी बागवानी की फसलें कहाँ उगाई जाती हैं? तो इसका ऑप्शन सी सही है, पश्चिमी हिमालय क्षेत्र। अगला है, तरल अवस्था में निकल और लोहे से बनी पृथ्वी की सबसे भारी और सबसे आंतरिक परत को क्या कहते हैं? तो इसको नाइफ लिखा यानी नीफे हम लोग पढ़ते हैं, इसका ऑप्शन डी सही है। अगला है, चट्टानों के निर्माण के दौरान अपनाया जाने वाला सही क्रम क्या है? इसमें दिया हुआ है कायांतरित चट्टान, फिर लावा, फिर आग्नेय चट्टान, फिर चौथा है अवसादी चट्टान। तो इसका क्रम आप देखेंगे तो सबसे पहले जानते हैं कि पृथ्वी से लावा बाहर आता है, और लावा बाहर आएगा तो ये लावा हो गया दो नंबर। लावा से जम के क्या बनेगा? आग्नेय चट्टान बनेगा। आग्नेय चट्टान के बाद क्या हो जाएगा? कट छट जाएगा वो, तो वह अवसादी चट्टान बनेगा, और अवसादी चट्टान नीचे दब जाएगा, ताप और दाब मिलेगा तो वो कायांतरण हो जाएगा उसका। तो इस तरह से इसका ऑप्शन बी सही है, दो तीन चार एक। अगला है, ग्रेनाइट के पत्थर, कीचड़ की गुफाएं और लावा की गुफाएं किस प्रकार की कस्त भूमि का उदाहरण है? इसका ऑप्शन बी सही है, सूडोकर्स्ट की। अगला है, वह सरकंडा जो बिना मधुमक्खियों के शहद उत्पन्न करता है किस बागान की फसल से संबंधित है? तो इसका ऑप्शन डी सही है, ईख के अंतर्गत वह सरकंडा आता है। ठीक है, अगला है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी विश्व संरक्षण नियंत्रण केंद्र पहाड़ी क्षेत्रों को सात श्रेणियों में विभाजित करता है। निम्न में से कौन सी एक श्रेणी नहीं है? तो इसका ऑप्शन ए सही है, सौ से दो सौ मीटर की ऊंचाई। ये गलत है क्योंकि इतना तो मैदान की ऊंचाई होता है, ये कैसे पर्वत हो सकता है। आगे चलते हैं, वायुमंडल की कौन सी परत है जिसमें ओजोन परत होती है? तो इसका ऑप्शन बी सही है, समताप मंडल। इसी के अंतर्गत ओजोन परत होती है, निचले परत में इसके पाई जाती है। और इस प्रश्न पत्र का अंतिम प्रश्न है, एक ही खेत में दो या अधिक फसलों को उगाना एक फसल के बाद दूसरी फसल के साथ, इसका विकास क्या कहलाता है? ये गलत हो गया था, ये कई परीक्षाओं में प्रश्न आया हुआ है, रिपीटेड क्वेश्चन था, लेकिन मैं नहीं देखा था, बाद में जब मिलाने लगा तो कई जगह मुझे मिल गया। तो इसका ऑप्शन सी सही है, रिले फसल। दोस्तों आप लोगों से मैं बता दूं, कुछ ही दिनों के अंदर, दो चार दिन के अंदर जो हिंदी का कंपलसरी पेपर है वो भी अपलोड मैं कर दूंगा और उससे आप लोगों को जानकारी मिल जाएगी कि क्यों फर्स्ट पेपर को मुझे बहुत ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। और जो लोग भी नेट की परीक्षा दे दिए हैं वो फर्स्ट पेपर आसानी से क्लियर कर ले जाएंगे। यदि नेट क्वालिफाइड है तो उनको तो पूछना ही है, जो नहीं भी क्वालिफाइड है उसमें रीजनिंग वगैरह जो रहता है उससे बहुत लो लेवल का रीजनिंग भी रहता है। हिंदी तो बहुत ही आसान रहता है, तो उसको भी मैं जल्दी ही अपलोड कर दूंगा। उसके बाद से थोड़ा सा फिर इधर अभी व्यस्तता है, पच्चीस मई के बाद आप लोगों को टॉपिक से रिलेटेड झारखंड से जो आने वाले हैं उससे संबंधित कुछ वीडियो आप लोगों को मैं उपलब्ध कराऊंगा। आप लोग जान रहे हैं कि झारखंड पीजीटी की परीक्षा जुलाई सेकेंड वीक में प्रस्तावित है और बहुत सिस्टमेटिक वहाँ का काम होता है, तो उसी को टारगेट करते हुए आप अपनी तैयारी जारी रखिए। और मैं पहले ही बता दिया हूँ कि पिछला जो पीजीटी का पेपर हुआ था, यदि वह पेपर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है उसका लिंक, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।